नमस्कार, आप सभी का तलादाला के किचन में स्वागत है मैं मानसी आज आपको एक बहुत ही क्विक डिजर्ट सिखाने वाली हूँ जुसका नाम है किट कैट आइसक्रीम संडे तो ये बहुत ही आसान डिजर्ट बनाना चालो करते हैं हम लोग उसके लिए पहले मैं वेनला आइसक्रीम लोगी जो मैंने थोड़ी देर के लिए बाहर रखा था ताकि वो थोड़ा सॉफ्ट हो जाए अगर आपको चाहिए ये आइसक्रीम अब ऐसा ही बना के सकते हो संडे बनाने की कोई जरुरत नहीं है घर पे कोई महमान आने वाला हो तो सिर्फ दो इंग्रीडेंस की जरुरत है वो है आइसक्रीम जोकी वेनल आइसक्रीम है और किटकैट अब मैं इसमें किटकैट डालूँगी इसको मैंने हाथ से क्रश कर लिया है और अब भी दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि किटकैट का फ्लेवर बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाए आइसक्रीम के साथ देखिए ये अच्छे से मिक्स हो गया है थोड़ थोड़े बड़े पीसिस भी रखे हैं मैंने क्योंकि वो आइसक्रीम खाने के समय वो जो क्रण्च आता है किटकैट चॉकलेट का बहुत ही अच्छा लगता है हाँ ये अभी अच्छे से मिक्स हो गया है अभी मैं एक अलुमीनियम टिन लूँगी और पूरा आइसक्रीम का भी मिश्रन इसमें पोर कर दूँगी और ये जो बचा कुछा आइसक्रीम है उसको मैं चक लेती हूँ सुपब अभी इसको इवन आट कर लीजिए ऐसे और एक अलुमीनियम फॉयल की मदद से उसको ढखके हम लोग उसको कम से कम और चार से पाँच घंटे के लिए डीप फ्रीज में रख देंगे ताकि वो पूरी तरीकी से आइसक्रीम जैसा सेट हो जाए देखिए टाइटली इसको ऐसे पैक कर दीजे चारो और से और अब मैं ये डीप फ्रीज में रखती हूँ देखिए कि आईस्क्रीम पूरी तरह से सेट हो गया है लगबग 5 गंटा मैंने रखा था उससे डीप फ्रीज में अभी इसको साइट पर रखते है और अपना संडे बनाना चालू करते है उसके लिए मैंने दो ग्लासेज लिए है और सबसे पहले नीचे मैं थोड़ा सा ब्रा यूज़ कर रही हूँ लेकिन आपके पास अगर प्लेन चॉकलेट वाला है तो आप वह भी यूज़ कर सकते है अभी मैं इसके उपर कोसली क्रश की हो है किट कैट फिंगर्स डालूंगी थोड़ा सा चॉकलेट सॉस उसके उपर आपको जितना चॉकलेटी पसंद है उतना सॉस डालिए इसी तरह आप ग्लास को भी अंदर की साइट से इसे डेकोरेट कर सकते है वापस थोड़ा सा ब्राउनी क्रमबल करके डालूंगी और अभी जो हम लोग ने किट कैट आइसक्रीम बनाया है उसे स्कूप करके डालेंगे एक में आप दो-दो स्कूप डाल सकते है उपर से थोड़े कलरफुल जैम्स डालेंगे है न ये परफेक्ट पार्टी डेजर्ट गानिश के लिए एक वेफर बिस्किट और अंत में एक किट कैट फिंगर और ये लास्ट किट कैट फिंगर एक और चीज रह गई है अंत में थोड़ असा चॉकलेट सॉस देखिए कितना मजेदार लग रहा है ये तो देखिए ये कलरफुल और चॉकलेटी संडे रडी है तुरंद इसे बनाईए पाटी से भी बनाईए और इसका मजा लीजे बाई-बाई देखिए अरे अर्ड दिखए बनाईए देखि देखिए लगाए इसे पर में अर्ड लग भी है जाओ आप में देखिए लिए फो ये थाद रग्यान दॉड़ है फु ए जायाओ रसीपी लिगाफ तो दो दो जाया लाईए रड़ीश पुलिख भी आखिए रहाई your comments I would love to hear them I'm waiting for them